एब्रीवान वेल्कम बैक टू मैं चैनल आद्या फैमिली चैनल कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छी होगी गाईज एड़ भी बहुत अच्छी हूं तो अभी हो रहा है मौनिंग का टाइम और नीचे से बंद है मैं उपर से खोल रही हूं और बंद प्लॉट में हमारे काम चालू हो गया है यह बस ब्रिकफास्ट करके चले गए हैं तो नीचे ही रहते हैं यह फिर लंच करने आते हैं और मैंने सोचा चलो अभी मैं नहा लेती हूं फिर अपने काम चुरू करती हूं और सुबह सुबह इस्ट फेसिंग है ना तो सनलाइट पूरी हमारे घर के अंदर आती है मतलब जब आख खुलती है तो सूर्य भगवान सामने ही डर्शन दे देते हैं और चलो नहा चुकी हूं मैं और आज मुझे काम बहुत जादा है वैसे तो मैंने खाना बरना शुरू कर दिया अपने किचन में बट मेरे मन मुताबिक अभी मुझे थुआ सा देर हो जाएगी टाइम लग जाएगा तो इससे बेटर यह रहेगा कि मैं लंच बना करके रख दूं और दूबी नहीं हो रहा तो आद्या नो इधर आओ तो दूब बहुत जादा लग रही थी तो बरतास नहीं हो रहा था तो मैं यहां पर खड़ी हो нейहीं जादा जो घर में सामान होता किचन में होता है तो वैसे तो कु्छ ज्यादा सामान है नहीं बप ज़्तिन में तो हैंहीं तो चलो प्रम मैं के और ज्ये में देखो ळाई की तो इस घर में पता है लाइट की बिल्कुल भी जरूत नहीं कि इतनी ज्यादा रोश्णी है ना कि पूरे घर में उजाला रहता है और इस्पेशली शुबा के टाइम तो पूरे घर में ही उजाला रहता है तो बिल्कुल भी लाइट जलाने जरूत नहीं फिर भी ये लाइट तो यह और मैं बनाने वाली हूं 승िकिता नहीं इसको भीषने के बढ़ मेंuine की कि दाला में यहां हुआ कर लिए हैं मस्टर्ड याल डालने के बाद यहां पर जीर लूंगी rist मेरी है abundant Korean Amanda noon लिए हुई है और उसके साथ टमाटर प्याज सब कुछ लिया हुआ है तो थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल तो बहुत अच्छा सा डेश्ट आता है तो बस ऑइल अच्छे से गरम हो जाएगा उसमें मैंने जीरा डाल दिया है और उसके बाद मैं इसमें प्याज भी डाल और टमाटर डालने के बाद थोड़ी डेर तक इसको अच्छा से पकने देंगँ और दाल पिर इसमें मैं डाल दूँँगी इस तरीके से डाल जो मैंने धुल के रखी गी है उसको डाल देंगे और इसमें थोड़ी से मसाले डाल करके ही चने की डाल बनती ही तो यह मैंने घुट का वहा है बाना ते हुआ है झाहरे जाती है नापर जाता मुआ krijgen कछा रावा पानी note होता है एकदम परफेक्ट पानी दाल में होता है तो दाल ना बहुत काड़ी होती है और ना बहुत पतली होती तो देख सकते हो लास्ट में सॉल्ट एड कर देंगे और कूकर को बंद कर देंगे और 5-6 सीटी आने तक पकने देंगे उसके बाद यहां पर मैं सबजी छौकने जा रही हूं तो सबजी मैंने आलू और गोभी कट कर लिया है और मैंने बस बस ओडल दाला हुआ है नहीं बस नहीं बनांगे क्योंकि दाल कर दोके साथ सुख़ी सबजी अच्छी लगती है और इसको अच्छा से पकने देंगे बस उसके बाद आलू डाल करके सिंपली सारे मसाले थोड़े थोड़े डाल देंगे धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर, लाल मिच पाउडर थोड़ा थोड़ा सब डालेंगे बहुत जाड़ा सपाइसी सबजी नहीं बनाँगी मैं जब मैं इस तरीके से फ्राइड डाल या मसाले वाली डाल बना दिए हुआ तो इनको किसी भी सब जाणा बहुत जादा पसंद आता है तो बस मैंने डाल दिया है एक मुठी ही बचे हुए थे तो बस डाल दिया है और धक दूंगी सबजी को और 5-7 मिरट में धीमें आज में ये सबजी मेरी पक करके रेडी हो जाएगी तो इसके बाद अभी मुझे बहुत सारा काम है और यहाँ पर आने के बाद 2-4-6 दिन तो अर्जिस्ट होने में लगता है सब कुछ समझने में बच्चों को एंवायर्मेंट में धलने में थोड़ा सा टाइम लगता है यहां के इंवायर्मेंट में चलो अभी आधा लंच मैंने बना लिया है और रोटी और चावल बनाना है जो मैं बाद में करूं और सीटी भी आ गई है और चावल अभी नहीं बनाओंगी चावल तो गरम गरम ही बनाओंगी और सब्जी जो है मने चौंक दिये आटा भी कटो भी नहीं बनाया थोड़ी दे में बना लूंगी और यहां पे ना इक चडिया बार-बार आके विंडों में बैट जा रही थी ब करते दिशने आगे तो अभी मैं अब लगने वाली हूं किचन में क्योंकि आज मैं इसको अच्छे से सेट करने वाली और नाइस करने वाली हूँ तो चलो फिर तो यहां पे मैंने kitchen cleaning start कर दी है और सबसे पहले मैं सारे डिबों को नीचे उतारूँगी क्योंकि मैंने हटबड़ी में ही सारे डिबों को ऐसी ही रख दिया था अलमारी में और पहले मैं अच्छे से उसको साफ करूँगी क्योंकि सफाई तो हुई थी बट बहुत जादा dust जमी रहती है तो अभी मैं गीले कपड़े से पहले सारे डिबों को नीचे उतारने के बाद अच्छे से अलमारी को साफ करूँगी पोचूँगी तो जिससे गीले कपड़े में ही सारी dust चिपक जाएगी और अच्छे से साफ हो जाएगा उसके बाद फिर मैं इसमें पेपर बिचाऊंगी और पेपर बिचाने के बाद फिर मैं सारे डिबों में सामान भरूँगी क्योंकि बहुत सारा जो किराना स्टोर का सामान रखा हुआ है ऐसे ही polythene polythene में थैलों में भर के रखा हुआ है उनको सबको मैं डिबों में भर करके और्गनाइज करूँगी तो देख सकते हो अभी मैं अपने काम में लगी हुई हूई और कब तक मेरा काम खतम होगा मुझे कोई आइडिया नहीं है और अभी अक्षत आद्या दोनों सो गए है तो बहुत इत्मिनान से मेरा काम हो रहा है वरना आद्या नहीं इतना परिशान करती है और इतने आसपास जो किचन काउंटर के आसपास जितने भी डिबबे सामने रखे हुए है अगर आद्या जग रही होती तो एक-एक करके सारे डिबबे ले जाती है और सारा समान इधर से उधर किचन में भी फैलाती है पूरे घर में फैलाती है तो इसलिए मैं देख सोच रही थी कि जिस दिन अक्षत आद्या सो जाएंगे तो पहर में उसी टाइम मैं क्लीनिंग का काम जो है वो करूँगी किचन क्लीनिंग का काम तो बस आज का दिन मैंने चूस कर लिया है और इसी तरीके से मैं सारी चीजे भर रही हूँ चाई की पत्ती, चाई की पत्ती के डिबबे में और चीनी हो गया और भूम फली है, बेशन है, सब थोड़ा थोड़ा करके डिबबो में लगा दूगी काला नमक हो गया, सफेद नमक हो गया लोगों के बहुत सारे कॉमेंट आ रहे हैं, बहुत सारे क्वेस्चन्स आ रहे हैं कि आप लगनव क्यों शिप्ट हुए हो, आपका बनारस से ट्रांसपर हो गया है क्या, तो मैं आपको बता देती हूँ कि जी नहीं, अभी हमारा कोई ट्रांसपर नहीं हुआ है हम लोग लगनव आये हुए हैं, और किसी जरूरी काम से आए हुए हैं, तो हम अभी आगे आपके साथ शेयर करेंगे कि वो जरूरी काम क्या है तो जिसकी वज़ा से हमें यहां शिप्ट करना पड़ा, यहां पर आना पड़ा है तो अभी देख सकते हैं, पूरा किचन मेरा मैसी मैसी सा हो रखा है आद्या भी सोकर के जग गई है, और इसकी हल चलना शुरू हो गई है और मेरा काम अभी तक खतम नहीं हुआ है, बहुत ही परिशान करती है तो अभी बीजिस में मुझे आद्या को भी देखना पड़ रहा है तो अभी अल्मोस्ट मैंने उपर का सारा क्रेट कर दिया है और अब अच्छे से मैं किचन काउंटर को यहां पर क्लीन कर रही हूँ और साफ सुत्रा किचन बहुत ही सुन्दर लगता है तो मैं आज आपको अपना किचन का होंटूर भी कराऊंगे कि कहां पर मैंने क्या चीजे रखी हुई है और किस तरीके से और्गनाइज किया है बिल्कुल सिंपल तरीके से और बहुत सारा सामान नहीं है मेरे किचन में लेकिन जो कुछ भी है उसको मैंने सही से रखा हुआ है सही से सजा करके रखा हुआ है किचन अच्छे से क्लीन हो गया है तो जितना भी कच्छरा निकला हुआ साफ सफाई का उसको मैं कपड़े की हल्प से पोच रही हूँ यूदि कि अच्छे से साफ हो जाता है और टाइल्स में बहुत अच्छे से साफ सुतरा करना पड़ दाग बहुत जल्दी वार टाइल्स क्मोर आज्चे दो गंटे की महनत केивать गांट, थेक हैbnally मझे अपने किचन को िधूस्व हूब 3,02 घंटे की महनत केबाद अपना कैस शमकणा और ज़ो ज़ो जिस तरीके से रखा जाता है इतरा इन्यवेन से रख दिया है जो डेली यूज की चीजे हैं चीनी हो गया चाई की पती हो गई और नमक हो गया यह सब मैंने सामने दिब्बों में ही भर करके रख दिया है दाल है चावल है और बाकी जो एक्स्ट्रा समान था वो सब मैंने नीचे रख दिया है भर करके तो जो हमें डेली डेली नहीं करनी उसको सामने ही रखा है बर्तन मैंने इधर साइड रख दियें कुछ-कुछ उपर रख दियें बड़े बर्तन तो चलो भी बैक कैमरे से अपनों को दिखाते हैं कि साफ सुत्रा होने के बाद मेरा किचन कैसा लग रहा है तो यह मेरा है किचन काउंटर और यहां पर मेरा गैस चुला रखा हुआ है सामने है बड़ी सी विंडो तो सामने से पूरी एयर आती रहती है और बाहर भी देखते जाओ कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है तो यह कुछ इस तरीके से हमारा किचन काउंटर है चारों तरफ इस तरीके से बना हुआ है इधर साइड बर्तन वा है तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से सिंक लगा हुआ है डबल वाला है तो काफी अच्छा है एक परतन मांश के रखते जाओ और दूसरे में वाश करते जाओ तो आसानी से काम हो जाता है और यह नीचे का एरिया है यहापर मैंने एक्ष्ट्रा सामान सब कुछ रख दिय हूँ और यह सब्जी स्टैंड तो सब्जी रखने के लिए यहां पर मैंने स्टैंड रख लिया अभी मैं वीडियो को एंट करती हूँ पसंद आया हो तो लाइक करिएगा फैमिली फ्रेंट्स में शेयर करिएगा और मेरी चैनल पर निव है तो सब्सक्राइब कर दीजेग विद बिल इकन और मिलूंगे अपरे नेक्स व्लॉग में अब तक के लिए बाइ बाइ और थैंक्स फॉर वचिंग आई